Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24 FIRST EXPRESS और मैं हूं आपके साथ सीमा। दिन की शुरुआत करते हैं खास खबरों के साथ। एक विचित्र पहल सेवा समिति रजी औरैया द्वारा विगत 8 फरवरी 2015 प्रथम चरण से यमुना तट औरैया के सौंदर्यीकरण व स्वच्छता अभियान के अंतर्गत सात वर्षों से अनवरत यमुना तट औरैया पर स्थित अंत्येष्टि स्थलों पर सफाई अभियान चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत समिति के सदस्यों द्वारा संचालित 124 चरणों में लगभग 43 टन कचरा यमुना नदी में जाने से रोका गया। 14 नवंबर 2021 दिन रविवार को प्रातः सात बजे से समिति के सदस्यों द्वारा सर्द ऋतु के कोहरे में 125वें चरण का सफाई अभियान चलाया गया, जिसके अंतर्गत सफाई यंत्रों के सहयोग से लगभग दो कुंटल कचरा अपशिष्ट एकत्रित कर आग द्वारा नष्ट किया गया। उसके उपरांत यमुना तट पर स्थित राम झरोखा में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में यमुना तट पर व्याप्त जन समस्याओं पर बिंदुवार विचार विमर्श किया गया। समिति के संस्थापक आनंद नाथ गुप्ता एडवोकेट ने बैठक में बताया कि शहर व ग्रामीण क्षेत्रों के कई गंदे नाले यमुना नदी में अनवरत गिर रहे हैं, जिससे नदी का पानी लगातार काफी प्रदूषित होता जा रहा है, जिससे जलीय प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं तथा अपनी धार्मिक आस्था के चलते पर्वों पर स्नान करने वाले श्रद्धालुओं की मुश्किलें भी बढ़ती जा रही हैं। उन्होंने प्रदेश सरकार व जिला प्रशासन से वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाने की मांग की है। बैठक में सभासद छैया त्रिपाठी ने बताया कि यमुना तट पर स्नान करने वाले श्रद्धालुओं के लिए कोई सुरक्षित स्थान नहीं है। जिस विश्रांत पर श्रद्धालु धार्मिक पर्वों पर श्रद्धा से स्नान करते हैं, उसके आसपास अभी भी बाढ़ के पानी की सिल्ट व पानी भरा हुआ है। अभियान व बैठक में प्रमुख रूप से बैंक से सेवानिवृत्त अधिकारी तेज बहादुर वर्मा, शेखर गुप्ता, जूनियर शाखा अनमोल के अध्यक्ष शिक्षक शिवम गुप्ता, भाजपा नेता दीपक सोनी, डॉक्टर ओमवीर सिंह, अजय पोरवाल, अर्पित गुप्ता, हर्ष गुप्ता, रज्जन वाल्मीकि आदि यमुना मैया के सेवादार मौजूद रहे। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। आप बने रहिए न्यूज़ 24 FIRST EXPRESS के साथ। नमस्कार।